Assalam O Alikum दोस्तों, welcome to this video. My name is Kashif Majeed. आज की वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं कि आप किस तरह से क्रिकेट की वीडियोस YouTube पर अपलोड करके पैसा कमा सकते हैं। काफी ज्यादा लोग हैं जो कि ये काम ऑलरेडी कर रहे हैं और काफी ज्यादा क्वेश्चंस मुझसे, मुझे जो है ना इंस्टाग्राम पे यही आते हैं कि भाई मुझे ये बताएं कि मैं कैसे क्रिकेट की वीडियोस अपलोड करूंगा, कैसे जो है ना वो रेसलिंग अपलोड करूंगा या फिर मूवीज अपलोड करके पैसा कमाऊंगा। तो यहां पर मैं आपको सिखाने वाला हूं कि कैसे ये काम होता है, ठीक है। अगर आप करना चाहते हैं तो इस पैटर्न को फॉलो करना पड़ेगा आपको और आप भी क्रिकेट की वीडियोस कॉपी पेस्ट करके, ठीक है, कहीं से उठा के YouTube पे डालना है, सिर्फ कॉपी पेस्ट डाउनलोड करके जो है ना अर्निंग कर सकते हो। लेकिन थोड़ा सा टफ होता है ये काम, ये कैसे करते हैं ये मैं आपको समझा देता हूं। नंबर वन चीज इस काम के लिए आपको क्या चीज चाहिए होती है वो है कंटेंट आईडी। कंटेंट आईडी क्या होती है ये पहले आपको बताता हूं, ठीक है, और कैसे मिलती है ये भी आपको बताता हूं, और उसके बाद कैसे आपने वीडियोस अपलोड करनी है ये भी आपको समझाता हूं। बेसिकली कंटेंट आईडी से मुराद ये होता है कि आपका जो YouTube चैनल है ये जो है ना स्पेसिफिक हो जाता है बाकी YouTube चैनल से। YouTube इस आपके चैनल को जब आपको कंटेंट आईडी मिलती है तो YouTube कहता है कि आपका जो कंटेंट है बाकियों से अलग है, ठीक है। अगर कोई आपका कंटेंट कॉपी करता है तो आप उसको उसी टाइम टेक डाउन रिक्वेस्ट दे सकते हैं across all the social media account, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ YouTube पे, आप फेसबुक पे किसी भी जगह पर आप जो है ना कंटेंट आईडी मैच करके उसको जो है ना स्ट्राइक दे के उसकी वीडियो बंद करवा सकते हैं। अब कंटेंट आईडी बेसिकली मिलती कैसे, क्योंकि जब तक आपके पास कंटेंट आईडी नहीं होगी आप जो है वो कॉपी पेस्ट वीडियोस, मूवीज या रेसलिंग या जो है ना क्रिकेट नहीं अपलोड कर सकते। अब कंटेंट आईडी कहां से मिलती है ये आपको बताता हूं, ठीक है। और दूसरे एक और चीज होती है, लोग कहते हैं कि यार हम लोग जब क्रिकेट की वीडियो अपलोड करते हैं ना तो हमें स्ट्राइक आ जाती है और ये बंदा जो है ये इतने अरसे से अपलोड कर रहा है और इसको स्ट्राइक नहीं आती, तो क्या वजह है इसकी? तो भाई उसको कंटेंट आईडी मिली हुई है और आप जो है वो सिंपल चैनल पे अपलोड कर रहे हो, इसका ये रीजन होता है, ठीक है। अब कंटेंट आईडी मिलती कैसे, इसका एक रीजन है कि आपका जो है ना यूट्यूब चैनल या तो बहुत ज्यादा फेमस हो, अब वो तो नहीं है हमारा यूट्यूब चैनल, ठीक है, फेमस नहीं है। तो दूसरी चीज ये आती है कि आपके यूट्यूब चैनल पे यूनिक कंटेंट हो, किससे रिलेटेड, या तो आप म्यूजिक से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं या फिर आप नात पढ़ते हैं, ठीक है, या फिर आप कलाम पढ़ते हैं, ऐसी कोई भी चीज जो कि कह लें कि आर्टिस्ट को शो करती है, उसमें कंटेंट आईडी बड़ी जल्दी मिल जाती है आपको, ठीक है। अब आर्टिस्ट जो होता है उसको कंटेंट आईडी यूट्यूब सबसे पहले देता है। अब आर्ट क्या होता है, आप जो है ना वो नात पढ़ रहे हैं, अगर गाने आपकी मर्जी है भाई, मैं नहीं कहूंगा कि वीडियोस अपलोड करो गानों की, वो आपके ऊपर है सारा काम कि आप करना चाहते हो या नहीं, ठीक है। आप जो है वो अगर कोई भी और आर्टिस्ट के तौर पर वर्क कर रहे हो यूट्यूब के ऊपर तो आपको कंटेंट आईडी बड़ी जल्दी मिल जाती है। ये लोग करते क्या है, सबसे पहले जो इनकी टेक्निक होती है, पहली चीज ये करते हैं, एक यूट्यूब चैनल बनाया सादा सा, ठीक है, उसके ऊपर नाते पढ़ी या फिर लोगों को पेड यानी कि पैसे देके नात पढ़वा लेते हैं पहले से, ठीक है, या कुछ लोग सॉन्ग्स भी करवा लेते हैं। अब वो जब सॉन्ग्स अपने डालना शुरू करते हैं यूट्यूब पे तो अपना चैनल जो होता है वो सॉन्ग से रिलेटेड वेरीफाई करवा लेते हैं यूट्यूब से कि मेरा चैनल जो है ना वो सॉन्ग से रिलेटेड है। तो उसके साथ क्या होता है, जो भी सिंगर्स होते हैं उनके चैनल के साथ ना वो आपने देखा होगा ऐसे सिंगिंग का वो बन के आ जाता है, पता लग जाता है ये सिंगर का चैनल है।
अब उसके बाद क्या होता है, वो अप्लाई कर देते हैं कंटेंट आईडी के लिए। ये YouTube का अपना एक जो है ना फीचर है, कंटेंट आईडी मैंने बता दिया क्या होता है, और आपने इसके लिए जस्ट अप्लाई करना होता है। हो सकता है YouTube आपको दे दे अगर आपको चैनल पे कंटेंट आईडी मिल जाती है, ठीक है। अप्लाई कैसे करना है वो कोई भी आप YouTube पे वीडियो देखें, how to apply for content ID, काफी ढेरों वीडियोस पड़ी हैं, आप अप्लाई कर सकते हो। अब जब आपने अप्लाई कर दिया, ठीक है, आपके चैनल पर पहले नात या कलाम या म्यूजिक या कुछ भी है, आपने उसके बाद उस पर कंटेंट आईडी के लिए अप्लाई किया, आपको अगर कंटेंट आईडी मिल जाती है उसके बाद आप जो है वो वीडियोस लगा सकते हैं। अब कंटेंट आईडी का फायदा क्या होता है कि आप किसी भी चैनल को किसी भी वक्त जो है ना वो ए, ए, कह लें कि ब्लॉक कर सकते हैं। अब लेट्स सपोज मैंने जो है वो ए, क्रिकेट की वीडियो उठानी है और मैंने वीडियो कहां से उठानी है, मैंने वीडियो आईसीसी की ए, जो है ना वो चैनल से उठानी है, या लेट्स सपोज मैंने वीडियो जो है वो ए, किसी भी फेसबुक की एक स्ट्रीम से उठानी है, कहीं से भी उठानी है। तो अब मैं क्या करूंगा कि मैं उस जहां से मैं वीडियो उठा रहा हूं उस कंट्री को ही ब्लॉक कर दूंगा, ठीक है। अगर मैं यूएसए का जैसे आईसीसी है तो मैं क्या करूंगा, यूके यूएसए वगैरह को ब्लॉक कर दूंगा और उसके बाद यहां पर जो है ना वो वीडियो चला दूंगा, तो पाकिस्तान के अंदर उस पर व्यूज आएंगे, ठीक है। मैं जो है बाकी कंट्रीज को ब्लॉक करके मुझे जहां जहां पता है कि यहां से व्यूज आते हैं क्रिकेट के, जस्ट उनको रखूंगा, उन पर व्यूज लूंगा और अर्निंग करूंगा। ये फायदा होता है कंटेंट आईडी का और लोग इसी तरह से काम कर रहे हैं, ठीक है। कुछ लोग होते हैं जो क्या करते हैं कि रेसलिंग की वीडियोस उठाते हैं, ठीक है, रेसलिंग की वीडियोस ली और उनको जो है वो YouTube पे अपलोड किया और यूएसए यूके वगैरह को ब्लॉक कर दिया, क्योंकि उन्हीं से वहीं से उन्होंने वीडियोस उठाई होती हैं। वो YouTube से ही उठाते हैं बेसिकली, YouTube से आपने वीडियो उठाते हैं, उसके बाद कॉपी उसको जो है ना थोड़ी सी एडिट करते हैं और उसके बाद वहां पे अपलोड कर देते हैं। जस्ट करना क्या होता है, उस जो है ना चैनल को ब्लॉक करना होता है ताकि वो आपको स्ट्राइक ना दे सके और आपका जो है वो चैनल से अर्निंग हो रही होती है। और फिर आप लोग, हम लोग क्या करते हैं, आम बंदा देख के ना वो देखता है यार ये कैसे कर रहे हैं, मैं क्यों नहीं कर सकता। फिर हम भी वीडियोस ऐसे ही डालते हैं लेकिन हमें स्ट्राइक आ जाती है। फिर हम लोग कहते हैं कि आप लोग तरीका नहीं बताते कैसे जो है ना ये वीडियोस डाल के क्रिकेट की या रेसलिंग की जो है ना वो अर्निंग होती है। तो मैंने आपको समझा दिया कैसे आप लोग जो है वो अपलोड कर सकते हो क्रिकेट की वीडियोस, कैसे आप लोग रेसलिंग की वीडियोस अपलोड कर सकते हो। ये एक डिफिकल्ट वे है, सीधी सी बात है, हर बंदा नहीं कर सकता, हर बंदे को कंटेंट आईडी नहीं मिलेगी। हाँ, कुछ लोगों को मिलेगी और इस वीडियो को देखने के बाद जो प्रोसीजर है इसको फॉलो करें, कुछ लोग जो है इनमें से पास होंगे, उनको कंटेंट आईडी मिलेगी, उसके बाद वो लोग भी अर्निंग करना शुरू कर देंगे, ठीक है। तो जब आप इस चीज को अप्लाई करें और सक्सेसफुल हो तो इस वीडियो के नीचे आके कमेंट कर दीजिएगा ताकि लोगों को जो है वो हौसला अफजाई हो। और इसके बाद जो है ना अगर आप लोगों ने हमारे कोर्सेज करने जिसमें हम लोग प्रॉपर सिखाते हैं, ये तो मैंने आपको कॉपी पे बताया ना, लोग मेरे से क्वेश्चन करते हैं इसलिए मैंने बता दिया। अगर आप लोग प्रॉपर ओरिजिनल वर्क सीखना चाहते हैं कि कैसे आप लोग ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं थ्रू यूट्यूब, फाइवर या फिर Facebook Earning Course या फिर YouTube SEO आप सीखना चाहते हैं, तो यहां पर जो आपको व्हाट्सएप नंबर मिल रहा है यहां पर आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं कोर्सेज के लिए। और अगर कोर्स के अलावा कोई भी बात करनी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे रीच आउट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।